इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है हिर्दय गती बढ़ जाती है और यह शरीर के अन्य भागों में रक्त को प्रभावी धंग से पंप करने में विफल हो जाती है यह दिल पर दबाव डालता है जिससे सीने में दर्द या दिल का दौरा भी पढ़ सकता है विनटेल M25 टेबलेटी या रक्त वाहिकाओं में दबाव को कम करता है यह रक्त वाहिकाओं को आराम देता है ताकि रक्त आपके हिर्दय में अधिक आसानी से प्रवाहित हो सके इससे हृदय पर दबाव कम होता है और हृदय गती धीमी हो जाती है इससे भविश्य में स्ट्रोक, दिल का दौरा या गुर्दी की समस्या होने का खत्रा कम हो जाता है आप आम तोर पर इस दवा को लेने से कोई प्रत्यक्ष लाब महसूस नहीं करते हैं लेकिन यह आपको स्वस्थ रखने के लिए लंबे समय तक काम करता है इस दवा के सबसे प्रभावी होने के लिए आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए भले ही आप बहतर महसूस करें इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं विनिटेल एम 25 टेबलेट इयार को भोजन के साथ लेना बहतर होता है विनिटेल एम 25 टेबलेट इयार दो बलड प्रेश कम करने वाले दवायों का मिश्रण है टैमिसर्टन और मेटोप्रोलोल सक्सिनेट टेलमी साटन एक एंगियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर यानी की आब है यह रासायनिक एंगियोटेंसिन को अवरुद करके काम करता है जिससे रक्त वाहिकाओं को आराम मिलता है मेटोप्रोलोल सक्सिनेट एक बीटा ब्लॉकर है जो हिरदय गती और निम्न रक्चाप को कम करने के लिए विशेश रूप से हिरदय पर काम करता है साथ में वे रक्त को अधिक सुचारू रूप से बहने देते हैं और हिरदय को अधिक कुशलता से पंप करने की अनुमती देता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन ओन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद